दो खरगोश थे, वे सगे भाई थे। उनमें बड़ा भाई सफ़ेद और छोटा सुनहरा था। दोनों मिलजुल कर एक मकान में रहते थे। मकान के आगे फूलों और सब्जियों की क्यारियाँ तथा फलों का बगीचा था। सफ़ेद खरगोश खेत में गाजर, पालक, गोभी, पत्ता गोभी आदि की फ़सलें उगाता था। सुनहरा खरगोश बाज़ार जाकर सब्ज़ियाँ और फल बेचता था तथा बाज़ार से खाद, दवाइयाँ और खाने पीने का सामान लाता था। दोनों खरगोश भाइयों में बहुत प्यार था। एक दिन खेत में काम करते हुए सफ़ेद खरगोश ने देखा कि बिल्ली का एक बच्चा उसका पिछला पैर पकड़कर रो रहा है। सफ़ेद खरगोश के पूछने पर उसने बताया कि उसके माता पिता नहीं हैं और वह दो दिन से भूखा है। सफ़ेद खरगोश को बिल्ली के बच्चे पर दया आई और वह उसको अपने घर ले आया। घर पहुंचकर उसने उसे पीने के लिए कटोरी में दूध दिया और कहा कि आज से तुम हमारे भाई हो, हम दोनों भाई तुम्हें प्यार करेंगे। यह सुनकर बिल्ली का बच्चा खुशी से उछलने लगा। अगले दिन फिर सफ़ेद खरगोश खेत में काम करने चला गया। थोड़ी देर में उसे लगा कि कोई पीछे खड़ा उसका पैर पकड़कर रो रहा है। खरगोश ने देखा, इस बार पैर पकड़ने वाला बिल्ली का बच्चा नहीं, बल्कि एक छोटा सा पिल्ला था। वह पिल्ले को भी अपने साथ घर ले आया। उसे दूध, रोटी खिलाई और कहा, हम दोनों भाई तुम्हें भी प्यार करेंगे। पिल्ला कई दिनों से भूखा था, रोटी खाकर सो गया। हर रोज की तरह सफ़ेद खरगोश खेत में काम करने चला गया। थोड़ी देर बाद उसने देखा नेवले का बच्चा उसकी पूंछ पकड़कर रो रहा है। वह भी बिल्ली के बच्चे और पिल्ले की तरह अनाथ और भूखा था। वह सफ़ेद खरगोश से दया की भीख मांगने लगा। खरगोश को उस पर भी दया आ गई और वह नेवले के बच्चे को भी घर ले आया।
घर पहुंचकर नेवले के बच्चे ने जब बिल्ली के बच्चे और कुत्ते के पिल्ले को देखा तो उसकी जान में जान आ गई। वह अपना दुख भूल गया और खरगोश के कहने पर उनके साथ मिलजुल कर रहने लगा। छः महीने बाद फसल तैयार हो गई तो खेत में चूहे फसल बर्बाद करने लगे। बिल्ली के बच्चे ने जब यह देखा, वह तुरंत खेत में पहुँचा। उसने देखकर, उसे देखकर धीरे धीरे सभी चूहे खेत से बाहर चले गए। बिल्ली के बच्चे के ऐसा करने पर खरगोश बहुत खुश हुआ। खरगोश ने खेत में खरबूजे बोए थे। एक सियार रोज खरबूजे खाता और बच्चों के लिए भी ले जाता। कुत्ते के पिल्ले ने जब यह देखा तो उसे यह बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने अंधेरी रात में सियार को दौड़ा दौड़ा कर खेत से बाहर कर दिया। अभी खरगोश को चूहों व सिहार सियार की परेशानी से छुटकारा ही मिला था कि खरगोश ने देखा एक काला सांप उसके पीछे पड़ गया। वह घर की तरफ़ भागा। तभी नेवले के बच्चे ने सांप को देखा, उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। इस तरह रास्ते में मिलने वाले तीनों भाइयों ने खरगोश भाइयों की परेशानी दूर की। सफ़ेद खरगोश बहुत खुश हुआ और बोला, आज से हम दो नहीं, पाँच भाई हैं। उसके बाद पाँचों उस घर में चैन से रहने लगे। Thank you for watching my channel. Subscribe my channel.